हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली की 10 भूतिया जगहों के बारे में। क्या कहानियां हैं इन जगहों की, क्यों डरते हैं लोग इतना इन जगह पर जाने से, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और ये 10 की 10 पूरी जगह दिखाऊंगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वो जगह जो मेरे घर से सबसे पास है, dwarka sector 9 का भूतिया पेड़। तो लोगों का मानना है इस पेड़ के आसपास में एक औरत की आत्मा भटकती है सफेद साड़ी में, और जो भी रात के समय इस रोड से जा रहा होता है अपनी बाइक या कार से, वो औरत की आत्मा उससे लिफ्ट मांगती है। जो उसको लिफ्ट दे देता है वो उसकी आखिरी रात होती है, और जो उसको लिफ्ट नहीं देता उसका एक्सीडेंट हो जाता है। कुछ लोगों ने यह भी बोला है कि वो औरत की आत्मा उनकी बाइक और कार के साथ में उनकी बाइक और कार की स्पीड से ही भागती है। तो दूसरे नंबर पर आती है दिल्ली कैंट हॉन्टेड रोड। इस रोड की कहानी भी dwarka sector 9 जैसी बिल्कुल सेम है। यहाँ पर भी लोगों को सफेद साड़ी में एक औरत दिखती है। उसके बाद में है mehandi wala park. इस पार्क की दो भूतिया कहानियां हैं। पहली तो ये है, इस पार्क में एक तालाब था। लोगों का मानना है बहुत साल पहले उस तालाब में कुछ लोग डूबकर मर गए थे, उनकी आत्मा अब इसी तालाब के आसपास में इसी पार्क में भटकती है। तो हम इस पार्क में जब पहले गए थे व्लॉग बनाने, तब यहाँ पर पानी था, बट हम एक साल बाद गए तो यहाँ का सारा पानी सूख चुका था और पानी के अंदर लोगों ने दिए कलश फेंके हुए थे जो पानी से बाहर आकर यहाँ पड़े हुए थे। तो इस पार्क की फुल वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस पार्क की दूसरी भूतिया कहानी ये है, इस पार्क में देखो ये सामने आपको वाइट वाइट दीवार दिख रही होगी, इस दीवार के बैक साइड में है शमशान घाट। तो लोग बोलते हैं रात को यहाँ पर इस एरिया में उनको अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देती है इस पार्क में, और यहाँ पर उनको परछाई दिखती है और फिर वो परछाई गायब हो जाती है। चौथे नंबर पर है दिल्ली के जंगलों के बीच में बना ये वीरान महल, जिसका नाम है malcha mahal और इसे विलायत महल भी कहते हैं। तो 700 साल पहले इस महल को बनवाया था सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने। उसके बाद 1985 में इंदिरा गांधी सरकार ने इस महल को बेगम विलायत महल को दे दिया था। कुछ सालों बाद बेगम विलायत महल ने इसी महल के अंदर सुसाइड कर लिया था और उसके कुछ साल बाद उनकी बेटी सकीना महल की भी मृत्यु हो गई थी। और बेगम विलायत महल के बेटे प्रिंस अली अकेले इस महल में बहुत सालों तक जिंदा रहे और उसके बाद भूख की वजह से उनकी भी मृत्यु हो गई। क्योंकि इन तीनों की मृत्यु बहुत ही ज्यादा बुरे हालातों में हुई थी, इसलिए लोगों का मानना है कि उन तीनों की आत्मा अभी भी इसी महल में भटकती है। तो इस महल के फुल व्लॉग की वीडियो और इस महल की फुल स्टोरी की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो पांचवें नंबर पर मैं आपको बताता हूँ दिल्ली के 10 किलोमीटर में फैले इस जंगल के बारे में, जिसका नाम है संजय वन। तो यहाँ की भूतिया कहानी है, यहाँ पर लोगों को एक औरत दिखती है और फिर वो अचानक से गायब हो जाती है। और उसके अलावा यहाँ पर लोगों को छोटे-छोटे बच्चों की चिल्लाने की, रोने की और खेलने की आवाजें आती है, बट आसपास कोई भी बच्चा नहीं होता, आसपास कोई भी नहीं होता। इसके बाद में है भूली भटियारी का महल। तो यहाँ की भूतिया कहानी है।
इस महल के जो राजा थे उन्होंने अपनी रानी को किसी और के साथ फ्लर्ट करते हुए देख लिया था, तो उन्होंने रानी को इस महल के अंदर अकेले कैद कर दिया था। अब कई जगह बताया है रानी इस महल में अकेले मर गई थी, कई जगह बताया है रानी ने सुसाइड कर लिया था। और उसके बाद लोग बोलने लगे रानी की आत्मा इसी महल में भटकती है, वो राजा का इंतजार कर रही है राजा से अपना बदला लेने के लिए। उसके बाद में है agrasen ki baoli। बहुत पहले इस बाउली में एक काले पानी का तालाब था और जो भी इस तालाब के आसपास आता था ये तालाब का पानी उसको अपनी तरफ हिप्नोटाइज कर लेता था और फिर वो व्यक्ति इस तालाब में कूदकर अपनी जान दे देता था। उसके बाद क्या लोगों ने बना दी कहानी, जो भी तालाब में गिरकर मरा था उसकी आत्मा यहाँ agrasen ki baoli में भटकती है। आठवें नंबर पर मैं आपको बताऊंगा जमाली कमाली के मस्जिद के बारे में। यहाँ पर लोग बोलते हैं जमाली कमाली के जिन घूमते हैं और बहुत से लोगों ने यह भी बोला है कि उनको यहाँ पर जिन की आवाज भी आई है और जिन ने उनको थप्पड़ भी मारा है। भाई क्या ही बोलूं मैं, कैसी कैसी कहानियां बना देते हैं लोग। तो गाइज ये देखो यहाँ पर जमाली और कमाली की टोम्ब भी है और ये देख लो अंदर से जमाली कमाली का मस्जिद। इन सब वीडियोस का फुल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद में है mutiny house, mutiny memorial Delhi. देश की आज़ादी की पहली लड़ाई में शहीद हुए सोल्जर्स की याद में बनाया गया था ये mutiny house, mutiny memorial Delhi. और यहाँ की भूतिया कहानियां है, रात को यहाँ पर अंग्रेज सोल्जर्स की आत्मा भटकती है और वो लोगों से माचिस मांगती है सिगरेट जलाने के लिए और लोगों से रास्ता भी पूछती है। दसवें नंबर पर इस वीडियो की आखिरी भूतिया जगह है खूनी नदी दिल्ली। इस नदी के पानी के आसपास जो भी जाता है या इस पानी को टच करता है, ये पानी उसको अपने अंदर खींच लेता है और मार देता है। लोगों को यहाँ पर रात के समय चीखने, चिल्लाने और रोने की आवाजें भी आती है पानी के अंदर से। तो इन 10 की 10 जगहों की ये भूतिया कहानियां आपको गूगल पर भी मिल जाएगी और YouTube पर भी मिल जाएगी। और अगर मैं अपना ओपिनियन दूं ना तो मैं दिल्ली की लगभग ऐसी सारी जगहों पर जाकर वीडियो बना चुका हूँ जिनको लोग भूतिया जगह बोलते हैं, डरावनी जगह बोलते हैं। दिन में भी और रात में भी लाइव गूगल टाइम के साथ वो सारी वीडियोस का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख सकते हो। मुझे तो आज तक किसी भी जगह पर कोई भी भूत नहीं दिखा, कोई भी ऐसी आवाज नहीं आई जिसको मैं भूतिया आवाज बोल सकता हूँ या कोई भी नेगेटिव एनर्जी फील भी नहीं हुई। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और ऐसी ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को कर देना लाइक और कमेंट एंड शेयर।